हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम बात करते हैं हमारे चैप्टर नंबर सिक्स के क्वेश्चन आंसर्स की, जो एनसीईआरटी बुक के आपके इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज क्वेश्चन हैं। क्लास 8 साइंस के लिए ये वीडियो है। तो क्वेश्चन नंबर 1 आपके पास बनता है, list conditions under which combustion can take place. इस चैप्टर का जो टाइटल हमें दिया गया है या हमें पता है जितना, वो Combustion and flame है। तो हमें कम से कम इन दो नेम जो दिए गए हैं यहाँ पे, Combustion and flame, इनके बारे में पूरी जानकारी इस चैप्टर में होनी चाहिए। और उसी को एज ए क्वेश्चन यहाँ पर पहले रखता है ये, list conditions under which combustion can take place. Combustion जैसा कि हमें पता है अपनी पहले की नॉलेज के बेस पर, हमने जो क्लासेस में पढ़ा है उसके हिसाब से हम कह सकते हैं किसी भी फ्यूल को, किसी भी ऑब्जेक्ट को जब हम ऑक्सीजन के प्रेजेंस में बर्न आउट करते हैं, ये प्रोसेस Combustion कहलाती है। तो इसके लिए कुछ कंडीशंस की ज़रूरत हमें होती है और वो कंडीशन हमारे पास है प्रेजेंस ऑफ ए फ्यूल और कंबस्टिबल सब्सटेंस। हमें एक ऐसे सब्सटेंस की ज़रूरत है जो जल सकता हो। उसके लिए हमें टेम्परेचर ज़्यादा देना पड़े, कम देना पड़े, वो अलग बातें हैं, लेकिन वो जलने की प्रोसेस शो कर सकता हो। और सेकंड पॉइंट पर हमारे पास जो करेक्टरिस्टिक आती है या जो रिक्वायरमेंट आती है वो एयर की है, यानी डेफिनेशन में एयर को, ऑक्सीजन को इंक्लूड किया गया है, तो एयर का होना भी नेसेसरी है। And third point, ignition temperature. यहाँ पर इग्निशन टेम्परेचर वो टेम्परेचर है जो हमें किसी भी सब्सटेंस को देना पड़ता है बिफोर कैचिंग फायर, ताकि वो आसानी से फायर कैच कर सके। इतना टेम्परेचर हमें चाहिए होता है। Question number 2, fill in the blank. यहाँ पर कुछ वर्ड आपको दिए गए हैं, अ, कुछ सिस्टमेटिक ढंग से एक लाइन, एक स्टेटमेंट दी गई है और कहीं से गैप कर दिया गया है, खाली जगह बना दी गई है। उसमें आपको एक word, suitable word fill up करना है। जैसे पहला आप देखिए, burning of wood and coal causes pollution of air. यहाँ पर पोल्यूशन सबसे सूटेबल वर्ड बन रहा था, इसलिए यहाँ पर आप इसको सिलेक्ट करेंगे ताकि एक सेंस बने, जो आपने पढ़ा है उसके साथ मैच हो और जो पूछा जा रहा है उससे भी ये बिलोंग करे। A liquid fuel used in homes is, लिक्विड फ्यूल, अब देखिए यहाँ पर लिक्विड फ्यूल पूछा गया है तो घरों में बहुत सारे लिक्विड हैं जिनको एज ए फ्यूल यूज़ किया जाता है, वो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे जो कॉमन हमारे पास फ्यूल होता है वो है एलपीजी, लिक्विड पेट्रोलियम गैस। ये लिक्विड फॉर्म में होती है, हालाँकि गैस है ये, लिक्विड लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। इस पेट्रोलियम गैस को लिक्विफाई किया गया है आफ्टर अप्लाइंग प्रेशर, इसलिए इसको लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस कहते हैं, जो लिक्विड फॉर्म में होती है। And third point, fuel must be heated to its. अभी अभी हम पढ़ के आए थे कि एक टेम्परेचर की नीड है जिसके लिए कैच करने से, मतलब कोई सब्सटेंस फायर कैच करे उससे पहले एक टेम्परेचर की नीड होती है जिसे हम इग्निशन टेम्परेचर बोलते हैं। Fire produced by oil can not be controlled by. अगर किसी ऑयल में फायर लग जाती है ऐसे सब्सटेंस पे जिस पे ऑयल पड़ा हुआ था, या ऐसे किसी वेसल्स में आग लग जाती है जिसमें ऑयल प्रेजेंट है, तो उसे कंट्रोल करने के लिए हमें किस तरह का मेथड यूज़ करना चाहिए, ये यहाँ पर डिस्कशन करना चाहता है। हमें अच्छे से पता है कि अगर कहीं पर आग लगी हुई हो और उसको बुझाना हो तो सबसे सूटेबल वाटर होता है, लेकिन ऑयल के केस में ये सूटेबल नहीं होता, क्योंकि ऑयल की डेंसिटी जो होती है वो वाटर के कंपैरिजन में कम है। यही वजह है कि जैसे ही आप पानी डालोगे, डेंसिटी ज़्यादा होने की वजह से पानी नीचे चला जाएगा और ऑयल उसके ऊपर आ जाएगा और फायर कंटिन्यू रहेगी, बुझेगी नहीं। इसके लिए आप उस पर सोइल, मिट्टी डाल सकते हैं, कोई कंबल डाल सकते हैं, ताकि आप सेकंड रिक्वायरमेंट जो ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट थी वो बंद कर सकें उसकी सप्लाई। जैसे ही ऑक्सीजन की सप्लाई बंद होगी, फायर जो है वो भी बंद हो जाएगी। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, explain how the use of CNG in automobiles has reduced pollution in our cities. ये कहता है कि आप कैसे इस चीज़ को देखते हैं कि सीएनजी की वजह से आपका जो पोल्यूशन है शहरों में वो कम हो गया है। तो बहुत आसान है इसको समझना। और पोल्यूशन किस वजह से होता है अगर हम ये समझते हो तो आसानी से इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। इनकम्प्लीट Combustion जब होता है किसी फ्यूल का तो डिफरेंट टाइप की गैसेज, धुआँ और हार्मफुल मटेरियल्स उससे एज ए रेजिड्यू मिलते हैं।
अगर कोई फ्यूल हमारे पास ऐसा हो जो कम्प्लीटली बर्न हो रहा है, लेस अमाउंट में उसमें से रेजिड्यूज बच रहे हैं, तो उसे हम लेस पोल्यूटेंट बोलेंगे। और सीएनजी भी कुछ ऐसा ही है। सीएनजी को जब जलाया जाता है तो इसमें कोई रेजिड्यू नहीं बचते, बचते हैं तो थोड़े बहुत बचते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं अगर हम सीएनजी का पूरी तरह से यूज करें तो ये हमारे शहरों में पोल्यूशन कम कर सकता है। Question number four, compare LPG and wood wood as a fuel. आपको यहाँ पर दो चीज़ों का जो है कंपैरिजन करना है, एक है LPG and second one is wood. तो याद रखें दोनों को ही as a commercial as well as domestic दोनों तरीके से यूज़ किया जाता है, यानी कंपनी फैक्ट्रीज में भी इनको एज ए फ्यूल यूज़ करते हैं, घरों में भी इनको एज ए फ्यूल यूज़ करते हैं। खासकर कुकिंग प्रोसेस के लिए घरों में इन दोनों का इस्तेमाल होता है। लेकिन अभी अभी हम बात करके आए हैं कि जिसमें रेजिड्यू बचते हो वो पोल्यूशन है एक तरह का, और ये हमें अच्छे से पता है वुड को जब जलाया जाता है तो अलग-अलग टाइप के रेजिड्यू बचते हैं। तो वुड में रेजिड्यू ज़्यादा बच रहे हैं और एलपीजी यानी फ्यूल में रेजिड्यू कम बच रहे हैं। तो हम कह सकते हैं कि वुड एक अच्छा सोर्स नहीं है अगर कंपैरिजन करें तो। Wood has been a traditional fuel for both domestic and industrial uses. Wood लकड़ी को दोनों तरह के यूजेज के लिए इस्तेमाल किया जाता है, domestic as well as industrial. However it produces lot of smoke that can cause respiratory problem. इसमें से निकलने वाले धुएं से हमें फेफड़ों से जुड़ी हुई बीमारियां हो सकती है। Also wood is obtained from trees. और हमें ये भी पता है कि लकड़ियां जो होती हैं वो पेड़ों से प्राप्त होती हैं। अगर हम ज़्यादा as a source, as a fuel, fuel अगर लकड़ियों को यूज़ करते हैं तो हम पेड़ काटने पड़ेंगे, डिफॉरेस्टेशन प्रोसेस होगी और ये एक बड़े हैजर्ड का जो है रूप ले लेती है धीरे धीरे, क्योंकि डिफॉरेस्टेशन होने से बहुत तरह के अलग-अलग तरह के पोल्यूशन अपने आप हो जाते हैं, लाइक एयर पोल्यूशन और water cycle balance, air winds flow और इसके अलावा सॉइल इरोजन, ये सारे के सारे जो है पोल्यूशन अपने आप हो जाते हैं। तो हम कह सकते हैं कि wood is not a good source of energy.
अच्छा फ्यूल नहीं है। तो इसको रिप्लेस किया जाता है एलपीजी से, यानी लिक्विड पेट्रोलियम गैस, जिसकी कैलोरीफिक वैल्यू बहुत ज़्यादा है, फिफ्टी फाइव थाउजेंड के जी किलो जूल पर के जी। यहाँ पर कैलोरीफिक वैल्यू दी गई है, यानी हम अगर एक केजी की बात करें तो उसमें से निकलने वाली एनर्जी, टोटल एनर्जी कितनी होगी, वो अमाउंट कैलोरीफिक वैल्यू होती है। और इन केस ऑफ एलपीजी ये बहुत ज़्यादा है, ये पचपन हज़ार किलो जूल है एक केजी के लिए। और अगर हम वुड का कंपैरिजन करें तो ये सत्रह से बाईस हज़ार के बीच में होती है। Hence LPG is a favoured fuel over wood. LPG को इसलिए यूज़ करना यहाँ पर फेवर किया गया है, किसके कंपैरिजन में? वुड के कंपैरिजन में। तो यहाँ तक के क्वेश्चन आप करेंगे और जैसा कि हम रिवीजन कर रहे हैं तो मुझे उम्मीद है आप बाकी क्वेश्चन को भी अटेम्प्ट करने की कोशिश करेंगे। Okay, all the best.